Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि व्हाट्सएप को बिना ओपन किए हुए मैसेज को कैसे पढ़ें। अगर आप चाहते हैं कि व्हाट्सएप पर कोई मैसेज मुझे आ रहा है, मैं उसको बिना ओपन किए हुए पढ़ सकूं, तो कैसे आप पढ़ सकते हैं ये मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आप किसी को ये नहीं दिखाना चाहते हैं कि मैंने उसके मैसेज को पढ़ा है, तो आप चाहते हैं कि मैं बिना व्हाट्सएप को ओपन किए हुए मैसेज को पढ़ लूँ। जब आप व्हाट्सएप को ओपन करके मैसेज को पढ़ते हैं तो सामने वाले को पता लग जाता है कि आपने मैसेज को पढ़ लिया है, वहाँ पर डबल टिक बन जाता है। तो अगर आप चाहते हैं कि कोई मुझे मैसेज कर रहा है, मैं उसको पढ़ भी लूँ लेकिन सामने वाले को पता भी ना चले, डबल टिक भी ना बने, तो कैसे आप बिना व्हाट्सएप को ओपन किए हुए मैसेज को पढ़ सकते हैं, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। बहुत ही आसान है। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, यहाँ पर देखिए एक तरीका तो ये है कि आप अपने व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। यहाँ पर आपको अपने व्हाट्सएप पर कुछ सेकंड के लिए दबा कर रखना है। फिर यहाँ पर आपको छोटा सा आई बटन दिखेगा या फिर ऐप इन्फो दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपको अलाउ नोटिफिकेशन या फिर शो नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, इसको इनेबल करके रखिएगा। इसको इनेबल करने के बाद अब आपके व्हाट्सएप पर जितना भी मैसेज आएगा उसका आपको ऊपर नोटिफिकेशन दिखेगा। चलिए यहाँ पर मैं अपने दूसरे मोबाइल से मैसेज सेंड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने मैसेज सेंड किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे मैसेज आ चुका है और मुझे नोटिफिकेशन में ही ये मैसेज दिख रहा है। तो यहाँ से आप इस प्रकार से नोटिफिकेशन में ही अपने मैसेज को देख सकते हैं। लेकिन कई सारे लोग क्या करते हैं, इसको हाइड करके रखते हैं कि नोटिफिकेशन में उनका मैसेज ना दिखे। और कई बार तो दिक्कत ये भी होती है कि हमें नोटिफिकेशन में पूरा मैसेज नहीं दिखता है और अगर तीन चार लोगों ने मैसेज भेजा है तो वो एक ही बार में ठीक से नहीं दिखता है। तो अगर आप ऐसे में बिना व्हाट्सएप को ओपन किए हुए मैसेज को देखना चाहते हैं तो आपको एक छोटी सी सेटिंग करनी होगी। इससे पहले आपको जो भी मैसेज आया होगा उसमें ये काम नहीं करेगा, लेकिन इस सेटिंग को करने के बाद आपका ये काम करने लग जाएगा। तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। अगर आपका मोबाइल थोड़ा लेटेस्ट वाला है या फिर सैमसंग का मोबाइल है तो आपको उसमें ये सेटिंग ज़रूर मिल जाएगा। इसमें आपको सेटिंग में आने के बाद नोटिफिकेशंस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडवांस सेटिंग्स का, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशन हिस्ट्री, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर आपको ये ऑप्शन यहाँ पर नहीं मिल रहा है, आपको ऑप्शन ढूंढने में प्रॉब्लम हो रही है, तो यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको सर्च कर लेना है नोटिफिकेशन हिस्ट्री। तो यहाँ पर ये ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप नोटिफिकेशन हिस्ट्री पर क्लिक करके डायरेक्ट यहाँ पर आ सकते हैं। अब यहाँ पर ये ऑप्शन है नोटिफिकेशन हिस्ट्री का, अभी ये बंद है तो इसको आप चालू कर दीजिए, ऐसे इनेबल कर दीजिए। अब यहाँ से आपको बाहर आ जाना है। अब आपके व्हाट्सएप पर जो भी मैसेज आएगा, यहाँ पर मैं आपको मैसेज भेजकर लाइव दिखा देता हूँ। अभी ये जो मैसेज आया ये नहीं दिखेगा, लेकिन मैं जो नया मैसेज भेजूँगा, यहाँ पर मैं भेज देता हूँ वन टू थ्री।
मैंने उधर से message किया, देखिए यहाँ पर message आ गया। मान लीजिए यहाँ पर ये आपको message ना दिखे तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग में दोबारा से आना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको फिर से नोटिफिकेशन हिस्ट्री सर्च कर लेनी है और यहाँ से आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री वाले ऑप्शन में आना है, फिर से नोटिफिकेशन हिस्ट्री पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर आप जब नोटिफिकेशन हिस्ट्री वाले ऑप्शन को इनेबल करेंगे तो आपके मोबाइल में जितने भी नोटिफिकेशन आएंगे सबकी हिस्ट्री यहाँ पर सेव होती चली जाएगी। तो यहाँ पर देखिए जो मैंने message भेजा है वो यहाँ पर आ चुका है। इसी के साथ साथ आपको जितने भी message आएंगे वो यहाँ पर आपको हिस्ट्री में शो हो जाएगी। यहाँ पर आपको जितने भी message आएंगे आपके मोबाइल में, चाहे व्हाट्सएप का हो, ये देखिए अभी मैंने दूसरा message भेजा है, ये भी यहाँ पर नोटिफिकेशन हिस्ट्री में सेव हो गया। अब इससे क्या होगा, आप नोटिफिकेशन हिस्ट्री में आकर message को देख सकते हैं, आपको ऐप को open करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा कि आपने उसके message को पढ़ा है। तो अब यहाँ पर जो भी message आएगा सब सेव होता चला जाएगा, चाहे व्हाट्सएप का हो, Instagram का हो, फेसबुक का हो, सबका हिस्ट्री यहाँ पर सेव हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप व्हाट्सएप को बिना open किए हुए message को देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।